Hello viewers, welcome to our channel. आज की इस वीडियो में हम maths के आगे के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये maths की फोर्थ क्लास है। आज की वीडियो में हम मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीज़न के कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, साथ ही वर्ड प्रॉब्लम के कुछ क्वेश्चंस भी लेंगे। सो देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's start the video. आज हम सॉल्व करेंगे मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीज़न से related questions. Question 22 is find the product. Product meaning in maths, जब हम दो नंबर्स को आपस में मल्टीप्लाई करते हैं जो आंसर आता है उसे प्रोडक्ट कहा जाता है। जब हम किसी भी डिजिट को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आंसर हमेशा ज़ीरो आता है, और जब हम किसी भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई करते हैं तब भी हमारे पास वही सेम नंबर आता है। क्वेश्चन वन में हमें मल्टीप्लाई करना है 123 को 100 से। जब हम ज़ीरो से किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं तो वो डिजिट इजीली ज़ीरो हो जाती है, और जब हम वन से किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं तो वो एज इट इज़ आंसर में आ जाता है। नॉर्मली maths जो है इस तरीके से सॉल्व किया जाता है। यहाँ पर अगर देखेंगे टू टाइम ज़ीरो से मल्टीप्लाई किया गया है इस नंबर को, तो हमारे पास टू टाइम ज़ीरो ज़ीरो आया। लास्ट टाइम में हमने वन से मल्टीप्लाई किया इस नंबर को तो वही नंबर हमारे पास रिपीट हुआ। आज हम दूसरे तरीके से ये मल्टीप्लिकेशन सॉल्व करेंगे, मतलब मेंटल maths के थ्रू हम इन क्वेश्चंस के आंसर देंगे। देखिएगा, अगर हम वन से किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं तो वही नंबर रिपीट हो जाता है, और ज़ीरो से हम किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करें तो वो ज़ीरो हो जाता है। सो यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर होगा वन टू थ्री एंड लास्ट में यहाँ दो ज़ीरो है तो हम यहाँ पर पुट कर देंगे टू ज़ीरो को। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो है three thousand four hundred fifty six multiply ten. तो इसका आंसर हम किस तरीके से देंगे, देखिएगा यही नंबर रिपीट कर देंगे और ये जो पीछे वन ज़ीरो लगी है उसको हम लास्ट में पुट कर देंगे। वन से जब हम इन नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा आंसर आता है थ्री फोर फाइव सिक्स और जब हम ज़ीरो से इन सभी नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आंसर आता है ज़ीरो। तो ये हमारा आंसर होगा। सो
क्वेश्चन थ्री में हम इसी तरीके से सॉल्व करेंगे। सबसे पहले यही नंबर लिखेंगे और उसके बाद में लास्ट की जो हंड्रेड की ज़ीरो है इसमें ऐड कर देंगे।
सो, हमारा आंसर होगा thirty two lakh sixty seven thousand and eight hundred. आगे के क्वेश्चंस भी हम इसी तरीके से सॉल्व करेंगे। अगर आप मोटी मोटी बात समझे तो आप देखेंगे लास्ट में जितनी ज़ीरो है उतनी ज़ीरो हम वहाँ ऐड कर देते हैं, ठीक है। अगर आगे से क्वेश्चंस आपके कभी भी maths में इस तरीके के आए, अगर आपको maths में किसी भी नंबर को हंड्रेड से, टेन से, हंड्रेड से या थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना होगा तो आप इस तरीके से आंसर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है फोर्थ, उसका आंसर कुछ इस तरीके से होगा। टू फाइव टू, लास्ट की थ्री ज़ीरो यहाँ ऐड कर दी जाएगी। सो हमारा तो हमारा आंसर हो जाएगा two lakh fifty two thousand. Question five में जब हम मल्टीप्लाई करते हैं फोर हंड्रेड ट्वेंटी वन को वन थाउजेंड से तो हमारा आंसर आता है four two one zero zero zero. यहाँ पर हमारा क्वेश्चन सिक्स जो है वो है वन हंड्रेड वन को मल्टीप्लाई करना है हंड्रेड से, तो हमारा आंसर होगा one zero one zero zero.
Now next question is question number twenty three, find the product. Question first हमारा है 5062 को मल्टीप्लाई करना है 61 से। इस क्वेश्चन में हम दो नंबर्स के बीच मल्टीप्लाई करेंगे। वन से हम जब किसी भी संख्या को, नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं तो वो एज इट इज़ हमारे पास में रिपीट आ जाता है। वन टू ज़ा टू, वन सिक्स ज़ा six, one zero zero, one five five. अब हम मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स से, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, वन कैरी हो गया, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स में वन ऐड किया थर्टी सेवन, सेवन यहाँ लिखा जाएगा, थ्री कैरी हो जाएगा, सिक्स ज़ीरो ज़ीरो, तो यहाँ जो थ्री है वो लिखा जाएगा, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी।
अब हम इन नंबर्स को ऐड करेंगे। टू यहाँ आ जाएगा, सिक्स और टू कितने होते हैं, एट होते हैं, सेवन एज इट इज़ आ जाएगा, फाइव और थ्री एट, ज़ीरो और थ्री। ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है। इसी तरीके से आप बाकी के क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे। Question two, question three, question four, five and six बिल्कुल इसी तरीके से सॉल्व किए जाएंगे। Now next question is twenty four, find the quotient and the remainder. मतलब यहाँ पर हमें भागफल और शेषफल ज्ञात करना है। सो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर वन हम सॉल्व करेंगे। यहाँ डिवाइड करेंगे हम टेन से fifteen thousand two hundred sixty seven को। यहाँ अगर देखा जाए तो यहाँ पर हम टेन की टेबल को वन टाइम ही रीड करेंगे क्योंकि फिफ्टीन, फिफ्टीन टेन से बड़ा है। अगर इससे आगे पढ़ते हैं तो ट्वेंटी हो जाता है, तो ट्वेंटी और ज़्यादा बड़ा हो जाता है, तो बड़े में से छोटा तो माइनस हो सकता है लेकिन छोटे में से बड़ा माइनस नहीं हो सकता। ठीक है, तो टेन वन जा टेन, यहाँ पर माइनस किया तो हमारे पास फाइव आ गया। फिर हमारे पास में नेक्स्ट नंबर जो आया वो टू आया, टेन की टेबल फाइव टाइम रीड की फिफ्टी हो गया, माइनस किया टू आ गया हमारे पास में, फिर सिक्स आया, टेन टू जा ट्वेंटी, सिक्स माइनस करने पे सिक्स आ गया, नेक्स्ट सेवन आ गया हमारे पास में नीचे। टेन की टेबल को हमने सिक्स टाइम पढ़ा तो सिक्सटी आया, सेवन रिमाइंडर हो गया हमारा, क्वेश्चन हो गया हमारे पास में one thousand five hundred twenty six. इसी तरीके से हम बाकी के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। Two, three, four, five, six, seven, eight, इसमें कुछ भी नहीं किया जाएगा। जब यहाँ पर हमें वन थाउजेंड से, हंड्रेड से, टेन से अगर हम किसी नंबर को डिवाइड कर रहे हैं तो हम क्या करेंगे, उतनी बार ही उस टेबल को रीड करेंगे जितनी बार में हमारे पास में यहाँ नंबर होगा। अगर हमें यहाँ सिक्स थाउजेंड लाना है तो वन की टेबल को सिक्स टाइम रीड करेंगे। अगर हमें यहाँ पर सेवन थाउजेंड लाना है तो हम वन की टेबल को सेवन टाइम रीड करेंगे। ओके, इसी तरीके से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं। Next question is twenty five, find the quotient and the remainder. यहाँ पर भी भागफल और शेषफल ज्ञात करना है। इसके लिए यहाँ पर भी हमें डिवाइड करना होगा। क्वेश्चन वन ही देख लेते हैं। यहाँ डिवाइड करना है फाइव हंड्रेड टेन से five thousand one hundred five को। यहाँ हम फाइव हंड्रेड टेन की टेबल को वन टाइम रीड करेंगे क्योंकि हमारे पास में यही नंबर रिपीट किया हुआ है। यहाँ पर ये पूरा फिनिश हो गया। एक फाइव से फाइव गया ज़ीरो बचा, वन से वन गया ज़ीरो, ज़ीरो से ज़ीरो। तो अब हमारे पास जो फाइव बचा है वो रिमाइंडर है और क्वेश्चन जो है हमारे पास में वो वन है। इसी तरीके से हम बाकी के क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम सॉल्व करेंगे वो है एट्थ। हमें डिवाइड करना है ट्वेंटी सेवन से two thousand three hundred one को। ट्वेंटी सेवन जो है वो बड़ा है इस नंबर से, तो हम तीन नंबर को एक साथ सॉल्व करेंगे। इसको हम अगर देखें फाइव से तो फाइव से नहीं जाएगा, सेवन फाइव जो थर्टी फाइव और फाइव टू जा टेन, टेन में थ्री वन ये हो जाएगा, वन थर्टी फाइव नहीं जाएगा, सेवन से भी नहीं जाएगा, एट से करके देखते हैं, एट से डिवाइड कर मल्टीप्लाई करते हैं, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, फाइव कैरी हो गया है और एट टू जा sixteen, sixteen plus five twenty one. Yes, एक बार ट्राई करते हैं। माइनस किया तो हमारे पास में फोर आया, टेन में से सिक्स गया फोर और टू में से वन गया वन और ये वाला वन एज इट इज़ नीचे आ जाएगा। अब हम देखते हैं फाइव से सॉल्व करके इसे, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, कैरी हो गया थ्री, टू फाइव जा टेन, टेन प्लस थ्री थर्टीन। अब देखते हैं इसको माइनस करके, एक कैरी यहाँ गया, इलेवन हो गया, इलेवन में से फाइव गया सिक्स, यहाँ ये दोनों नंबर ऐसे कट गए तो हमारे पास में सिक्स रिमाइंडर आ गया और एटी फाइव क्वेश्चन आ गया। अब हम इसी तरीके से सभी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। Now next question is question number twenty six. There are two hundred fifteen members in a society. Every member deposits rupees five hundred twenty one as membership fee. How many rupees in all are collected as membership? यहाँ पर पूछा जा रहा है कि यहाँ पर सभी मेंबर्स ने कितनी मेंबरशिप जो फ़ी है वो सबमिट की है। इसके लिए हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स को हम इस तरीके से सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम लिखेंगे मेंबर्स इन सोसाइटी जो कि है two hundred fifteen and membership fee five hundred twenty one. यहाँ पे हमें कंफर्म करना है, पता करना है कलेक्टेड फ़ी ऑफ मेंबरशिप। तो जब हम इनको मल्टीप्लाई करेंगे आपस में तो हमारे पास आंसर आएगा ये
अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन जो है हमारा ट्वेंटी सेवन है। क्या कहते हैं इस क्वेश्चन में, ज़रा देखते हैं। A factory manufacture 518 bulbs every day. How many bulbs did it manufacture in the month of December? यानी कि यहाँ ये बोल रहा है कि एक फैक्ट्री है बल्ब की, वो हर दिन 518 बल्ब्स मैन्युफैक्चर करती है। अब यहाँ पूछा जा रहा है कि दिसंबर महीने में ये जो फैक्ट्री है ये कितने बल्ब मैन्युफैक्चर करेगी। So so let's see question 27 का आंसर हम कुछ इस तरीके से करेंगे। Manufactures bulb every day 518 and did manufacture in December month, वो हमें पता करना है। सो दिसंबर मंथ में कितने डेज होते हैं? दिसंबर मंथ में होते हैं 31 डेज। 31 को मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा 518 से। सो हमारा आंसर क्या आएगा? 16,058। It means December month में मैन्युफैक्चर किए जाते हैं 16,058 बल्ब्स। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 28। 7429 books are to be arranged on 17 shelves. If the number of books placed on each shelf is the same, how many books will be placed on each shelf? इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि टोटल बुक्स जो हैं इतनी हैं और सेवेंटी जो है वो सेवनटीन जो है वो क्या है, सेफ्स हैं। यहाँ ये पूछा जा रहा है कि ये जो सेवनटीन सेफ्स हैं इनमें हर सेफ में, मतलब एक सेफ में कितनी बुक अरेंज की गई हैं। इस क्वेश्चन को हम कुछ इस तरीके से सॉल्व करेंगे। पहले लिखेंगे टोटल बुक्स जो कि हमारी seven thousand four hundred twenty nine है और यहाँ कहा जा रहा है कि ये जो बुक्स हैं ये कितनी सेफ्स में आई हैं ये बताया गया है। उसके बाद में यहाँ हमें पता करना है कि हर सेफ में कितनी बुक्स अरेंज की गई हैं। इसके लिए हमें क्या करना होगा, डिवाइड करना होगा। डिवाइड करेंगे सेवनटीन से seven thousand four hundred twenty nine को, तो हमारे पास आंसर आएगा four hundred thirty seven. Four hundred thirty seven जो बुक्स हैं वो एक सेफ में रखी गई हैं। सो हमारा आंसर है फोर हंड्रेड थर्टी सेवन।
अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 29। 816 students of school go on picnic by bus. Each bus carries 48 students. How many buses are used to carry the students in sorry on picnic? School के कुछ स्टूडेंट्स हैं जिनकी संख्या है 816 और ये जो बच्चे हैं ये हर बस में 48 बैठे हैं जो कि पिकनिक पर जा रहे हैं। यहाँ ये पूछा जा रहा है कि यहाँ कितनी बस जा रही है इतने बच्चों को लेकर। इसके लिए हम क्या करेंगे ये हमें पता करना है। इस क्वेश्चन को हम कुछ इस तरीके से सॉल्व करेंगे। सबसे पहले लिखेंगे टोटल स्टूडेंट्स जो कि है 816। Each bus carry students 48। How many buses carry the students on picnic? तो यहाँ पे क्या करना होगा, हमें 48 से 816 को डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास क्या आंसर आएगा, 17। सो हमारा आंसर है 17 बसेस। मतलब ये जो बच्चे हैं 816 बच्चे 17 बस में जा रहे हैं। आज का हमारा अगला और आखिरी क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30। क्वेश्चन नंबर 30 में क्या पूछा जा रहा है देखते हैं। There are 1887 trees in 17 rows in a garden. If the number of trees is the same in each row, how many trees are there in one row? यहाँ इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है और बताया भी जा रहा है, अगर देखें तो यहाँ कह रहे हैं कि इतने ट्रीज है एक गार्डन में जो कि 17 लाइनों में प्लांटेड किए गए हैं, बोए गए हैं। ठीक है, अब ये कह रहे हैं कि यहाँ बताया जा रहा है कि हर लाइन में पेड़ों की संख्या जो है वो बराबर है, तो यहाँ पर कितने जो पेड़ बोए गए हैं एक लाइन में कितने पेड़ बोए गए हैं ये पूछा जा रहा है। इस क्वेश्चन को हम कुछ इस तरीके से सॉल्व करेंगे। यहाँ हमें पता करना है कि एक लाइन में जो ट्री है वो कितने हैं। रो ऑफ ट्रीज जो पेड़ों की लाइनें हैं वो 17 हैं और यहाँ पे टोटल ट्रीज जो गार्डन में है वो है 1887। इसके लिए हमें क्या करना होगा, 17 से डिवाइड करना है 1887 को, तो हमारे पास जो आंसर आता है वो आता है 111। In one row trees planted in the garden 111 trees.
For more information like this, subscribe our channel and press the bell icon. And if you like the video, like and share it. Thank you for watching this video.